Hey, what's up guys, I hope you are all doing fine today. So in this video we're gonna talk about the how to calculate the frequency distribution using the class interval of the time. This question came in June 2018 bpc 004, that is Bachelor in Psychology. So if you are new on my channel and haven't subscribed my channel till yet, please subscribe it now. Guys, इस वीडियो में हम बात करेंगे आपके फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन को। ये क्वेश्चन आपका june 2018 में BPC that is bachelor in psychology 004 में 6 मार्क्स में पूछा जा चुका है। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि फ्यूचर में आने वाली वीडियोस आपको सबसे जल्दी और आसानी से मिल सके। So let's get started and this is caffeine shot. So guys, आपको यहाँ पर दे रखा है, सबसे इंपॉर्टेंट बात उन्होंने लिख रखा है कि क्या क्लास इंटरवल आपको उन्होंने दे रखा है that is 10, लेकिन मैंने आपको बता रखा है कि क्लास इंटरवल आपको कैसे निकालते हैं अगर उन्होंने नहीं दे रखा हो। यहाँ पर उन्होंने दे रखा है, लेकिन मैं फिर भी आपको एक बार बता देता हूँ कि आपको क्लास इंटरवल कैसे निकालना होता है। क्लास इंटरवल निकालने के लिए सबसे पहले आपको क्लास निकालनी पड़ती है, राइट। एंड क्लास क्या होता है, that is under root of N. N is the number of term, number of term in your data. तो इस डाटा में कितनी टर्म्स है पहले आपको काउंट करना पड़ेगा। तो गाइस जब आप काउंट करोगे 1 से लेकर 14 2 तक, राइट, जब आप काउंट करोगे तो how many terms are there in this data, there are total 36 term in this data, right. तो 36 आपकी नंबर ऑफ टर्म है, that is class क्या हो जाएगा आपका, हो जाएगा यहाँ पर under root of 36 which is equal to 6। तो क्लास की वैल्यू आपके पास कितनी आ गई है, 6, यानी कि हमारी जो क्लासेस हैं वो कितनी बननी चाहिए, 6 बननी चाहिए। तो ये तो हमारे पास आ गया क्लास का, लेकिन क्लास विड्थ यानी कि कितनी उनके विड्थ होनी चाहिए वो कैसे निकालेंगे। Now class width मैंने आपको बता रखी है क्या होता है, रेंज डिवाइडेड बाय आपका क्या होता है, under root of N, right, या फिर आप लिख सकते हो रेंज डिवाइडेड बाय आपका क्लास। रेंज क्या होता है आपका, हाईएस्ट माइनस लोएस्ट, यानी कि हाईएस्ट माइनस लोएस्ट। Now अगर मैं इस डाटा की बात करूं तो हाईएस्ट कौन सी टर्म है, तो आप देखो गाइस हाईएस्ट आपकी 90 टर्म है, राइट, 90 से बड़ा कोई नंबर नहीं है, और लोएस्ट आपका फर्स्ट नंबर है, राइट, यानी कि एक से छोटा कोई भी नहीं है, चाहे वो एक इस वाले को काउंट कर लीजिए चाहे आप इस वाले को काउंट कर लीजिएगा, एक से छोटा कोई भी नंबर नहीं है। तो highest minus lowest that mean 90 आपका हाईएस्ट है, लोएस्ट आपका कितना है 1, divided by under root of N की वैल्यू अभी हमने निकाली रखी है that is 6। तो जब आप इसको करोगे 90 माइनस 6 that is 89.6, Right. Now 89 divided by 6 comes out to be 14 point something, right. 14.9 के अराउंड आएगा, लेकिन 14.9 के अराउंड है, क्या ये नियरली हम किसको ले लेते हैं, 15 के अराउंड ही ये हमारा हो गया है, राइट। तो क्लास विड्थ आपकी कितनी होनी चाहिए, अगर आप एक्यूरेटली देखें तो क्लास विड्थ आपकी होनी चाहिए कितनी, 15, लेकिन हमें क्लास विड्थ दे कितनी रखी है आपकी 10, राइट। क्लास इंटरवल उन्होंने दे रखे हैं कितने, 10, जबकि हमारे क्लास इंटरवल कितने बनने चाहिए, 6 बनने चाहिए, और आपकी जो क्लास विड्थ है वो आपकी कितनी होनी चाहिए, 15। लेकिन आपको इस पोर्शन को करने की ज़रूरत नहीं है। वाई? बिकॉज उन्होंने डायरेक्ट आपको क्लास इंटरवल दे रखी है। अगर आप इसके अकॉर्डिंग करोगे, जो कि आपका राइट, जो कि आपका रियल तरीका है, जो कि आपका मेन तरीका है, बेसिक तरीका है कि इसे हम कैसे सॉल्व करते हैं, तो इस तरह से आपको क्लास पहले निकालना पड़ता है, फिर आपको क्लास की विड्थ निकालनी पड़ती है। लेकिन जब उन्होंने हमें क्लास इंटरवल दे रखा है तो हमें क्या करना है, क्लास इंटरवल आपका दे रखा है तो उसको हमें यूज करना है। तो सबसे पहले हम लिख लेते हैं आपके क्लास इंटरवल, और फिर यहाँ पर आपका आ जाएगा दूसरे पे फ्रीक्वेंसी। क्योंकि हमें क्लास इंटरवल उन्होंने दे रखा है 10 का, तो सीधे सीधा आपका हो जाएगा 0 to 10, 10 to 20, 20 to 30, 30 to 40, 40 to 50, 50 to 60, 60 to 70, 70 to आपका 80, और लास्ट आपका कितना हो जाएगा 80 टू 90। गाइज आपको पता होगा कि जब भी हम इस तरीके से क्लास इंटरवल में लेते हैं तो ये 0 टू 10 है, दैट mean आपका 10 अगर कोई नंबर होगा वो इस क्लास इंटरवल में ऐड नहीं होगा, वो जो 10 नंबर होगा वो इस क्लास में ऐड होगा, राइट। आई होप आपको पता हो, मैंने आपको पुरानी वीडियोस में बता रखा है कि ये क्यों होता है, राइट। दो तरीके के आपके क्लास इंटरवल होते हैं, इंक्लूसिव और एक्सक्लूसिव, राइट। तो अगर आपको नहीं पता है तो आप पुरानी वीडियोस में जाके देख सकते हैं, मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा या फिर आई बटन में आपको मिल जाएगा। नाउ 0 टू 10 में, 0 टू 10 में अब हम काउंट करते हैं कितने आपके आ रहे हैं, राइट। 0 टू 10 में आपका ये आ रहा है, right, this one, this one, this one, this one, total ये आ रहे हैं, राइट। तो टोटल आपके कितने आ रहे हैं इसमें, हमारे पास आ रहे हैं टोटल आपके 5। जो फ्रीक्वेंसी कितनी होगी इसकी, यानी कि 0 टू 10 में आपकी फ्रीक्वेंसी होगी है 5, राइट। नाउ नेक्स्ट हम देखेंगे कितना आपका देखेंगे हम 10 टू 20। नाउ 10 टू 20 में अब हम देखते हैं कि कितने हमारे जो है नंबर आ रहे हैं। नाउ 10 टू 20 में देखते हैं, दैट इज 1 2 3 right, and 4, right. तो हमारे पास कितने नंबर आ रहे हैं, टोटल 4 नंबर आ रहे हैं आपके 10 से 20 के बीच में। नाउ नेक्स्ट क्या है आपका 20 टू 30। 20 टू 30 में देखेंगे हम आपके कितने कितने आ रहे हैं। जब हम बात करते हैं 20 टू 30 में तो आपका हो गया 1 2 3, राइट, एंड 3 एंड 4। तो आपके कितने में आ रहे हैं यहाँ पर 4, राइट। इसी तरीके से गाइज आपको क्या करना है, सारे जो क्लास इंटरवल हैं उनके अकॉर्डिंग इनकी फ्रिक्वेंसियों को लिख लेना है कि कौन कितनी टाइम्स बार रिपीट हो रहा है या 30 से 40 के बीच में कौन-कौन सी डिजिट आ रही हैं, राइट। उन डिजिट को लिखना नहीं है, सिर्फ ये देखना है कि कितनी डिजिट आ रही है, how many terms are there in between this data, right. तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ कि कितनी कितनी टर्म्स आ रही हैं। यहाँ पर हमारा 4 आ रहा था, अगेन 4, 7, 3, 2, 3 एंड 4, राइट। नाउ अगर आप चाहें गाइस तो उसको क्रॉस चेक भी कर सकते हैं। क्रॉस चेक कैसे करेंगे, आप इन सब का फ्रिक्वेंसी का सम करेंगे, right. 5 plus 4 plus 4 and so on. जब आप इन सबको कैलकुलेट करोगे तो आपकी वैल्यू कितनी आ रही है, 36, राइट। यानी कि हमारे क्या है, हमने सारे डाटा को कलेक्ट करा है, क्योंकि जो टोटल नंबर ऑफ टर्म हमारी कितनी थी वो भी हमारे पास कितनी थी 36, और जो हमारी लास्ट जो क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी बन रही है दैट इज ये भी हमारी कितनी आ रही है 36 आ रही है। तो दैट mean ये भी 36 है, ये भी 36 है। दैट mean कि हमारे से कोई भी जो आपका मार्क्स है या फिर जो आप कह सकते हो कोई भी आपका जो स्कोर है वो क्या है, छूटा नहीं है। तो ये थी गाइस एक छोटी सी वीडियो, राइट। और बहुत वीडियो हमने इसके ऊपर बना रखी है, how to calculate your cumulative frequency, right, how to calculate your frequency. अगर आपको इसमें कुछ प्रॉब्लम हो रही है तो आप क्या कर सकते हैं, 2-3 वीडियो को जरूर देखें, सो दैट क्या रहे कि आपके माइंड में एक ये रहे कि हाँ इस चीज़ से क्या है, अगर आपको पहली वीडियो समझ में नहीं आ रहा है, दूसरी वीडियो में समझ में नहीं आ रहा है, तो आप जरूर हमको कमेंट करके बताएं कि सर ये चीज़ मेरे को समझ में नहीं आ रही है। लेकिन बच्चे क्या करते हैं, पहली वीडियो को देखते हैं, दूसरी वीडियो में नहीं देखते कि क्या हो रहा है क्या नहीं है। उससे क्या होता है कि बच्चों को एक बार में समझ नहीं आता है। ये 90% जो होता है, 90% जो पॉपुलेशन होती है वो सोचती है हमें एक बार में समझ में आ जाए, लेकिन एक बार में आपको चीज़ें ग्रिप नहीं होती हैं, एक बार को आप में चीज़ें जो होती हैं वो आपको समझ में नहीं आती है, राइट। तो आप पुरानी वीडियोस को भी एक बार जाके जरूर देखें, आई होप उनसे आपको मदद मिले। फिर भी अगर आपका कोई डाउट रहता है तो आप हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, आप हमें TELEGRAM पे मैसेज कर सकते हैं, आप हमें जीमेल पे मैसेज कर सकते हैं। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay home, stay safe, keep smiling and keep gathering lots of memory. Have a great day, thank you all of you.